दिवाली पर माता लक्ष्मी, भगवान विष्णु, गणेश और कुबेर महाराज का पूजन किया जाता है। माता लक्ष्मी, विष्णु और कुबेर की पूजन करने से धन की प्राप्ति होती है, तो वहीं गणेश का पूजन करने से रिद्धि सिद्धि मिलती है। वैदिक पंचांग के अनुसार इस बार दीपावली 12 नवंबर की दोपहर से शुरू होकर 13 नवंबर की दोपहर तक रहेगी। ऐसे में लोगों को यह भ्रम है कि वे दिवाली कब मनाएं, 12 नवंबर रविवार को या 13 नवंबर सोमवार को। लोग इसे सोमवती अमावस्या के रूप में भी देख रहे हैं। तो इसको लेकर ज्योतिष आचार्य का कहना है कि दीपावली रात का त्यौहार है, इसलिए जब अमावस्या रात में हो तभी पूजन करना चाहिए। यानी कि दिवाली का पूजन प्रदोष काल में किया जाता है और प्रदोष काल 12 नवंबर की शाम है, उसी रात को अमावस्या है, इसलिए 12 नवंबर को ही दीपावली मनाई जाएगी। दीपावली का पूजन चार बज के चवालीस मिनट से दस बज के बाईस मिनट तक किया जा सकता है। दिवाली पर अमावस्या के योग जो है वो दो दिन तक मुहूर्त बन रहा है, तो कब पूजा करनी चाहिए, क्या मुहूर्त?
देखिए, दीपावली का त्यौहार रात का त्यौहार है, अर्थात जिस दिन अमावस्या रात में रहेगी उस दिन हमें दीपावली मनाना चाहिए। 12 नवंबर को एक बज के चौवालीस मिनट से तेरह नवंबर के दो बज के बारह मिनट तक अमावस्या है। यह भुवन विजय पंचांग कह रहा है। यह पंचांग जबलपुर का है, अतः अन्य स्थानों के लिए अक्षांश देशांतर के अनुसार इसमें करेक्शन कर सकते हैं, जो एक आध मिनट पाँच मिनट का करेक्शन आएगा। तो चूंकि 12 नवंबर को एक बज के चौवालीस मिनट दिन से अमावस्या प्रारंभ हो रही है, अतः 12 नवंबर की रात में दीपावली मनाई जाएगी। अब दीपावली के शुभ मुहूर्त के बारे में बात करते हैं। दीपावली में पूजन काल का शुभ मुहूर्त निर्णय सिंधु ग्रंथ के अनुसार प्रदोष काल होता है। 12 नवंबर को प्रदोष काल चार बज के चौवालीस मिनट से छह बज के चौदह मिनट तक है। यह समय जबलपुर के हिसाब से लिया गया है। भुवन विजय पंचांग में यह समय दिया हुआ है। इसके अलावा मेष लग्न पांच बज के छियालीस मिनट से सात बज के चौवालीस मिनट तक है तथा शुभ चौघड़ियां पांच बज के उनतीस मिनट से दस बज के बाईस मिनट तक है। अर्थात टोटल मुहूर्त चार बज के चौवालीस मिनट से लेकर के दस बज के बाईस मिनट तक है, जिसमें सबसे बढ़िया मुहूर्त, सबसे अच्छा मुहूर्त पाँच बज के छियालीस मिनट से छः बज के चौदह मिनट तक का है।
इन मुहूर्त में पूजा करने से लोगों के लिए किस तरह के फल की प्राप्ति हो?
देखिए, दीपावली धन का त्यौहार है, एक खुशी का उत्सव है। इसकी दो अलग-अलग कहानियां हैं जो जनता में व्याप्त हैं। रामचंद्र जी आए थे तथा गणेश जी को इस दिन लक्ष्मी जी ने इस बात का वरदान दिया था कि तुम जिसको चाहो उसको धन दे सकते हो। तो ये धन का विशेष रूप से त्यौहार है। तो लक्ष्मी गणेश की पूजा की जाती है। इस पूजन से हम ये मानते हैं कि हमारे पास साल भर धन की अच्छी आवक रहेगी।